Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो आज की वीडियो होने वाली है इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन जो आपको visa फाइलिंग के लिए चाहिए होगी, और इसमें हम कुछ महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स का जिक्र करने वाले हैं। जैसे काफ़ी लोगों को डाउट रहता है कि SOP कैसे बनाया जाए, उसमें क्या-क्या चीज़ें डाली जाएँ, क्या-क्या चीज़ें नहीं डाली जाएँ। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही साथ कुछ लोगों को इस बारे में भी नहीं मालूम होता है कि फाइनेंसेस कैसे प्रूव किए जाएं और एफिडेविट ऑफ सपोर्ट में क्या-क्या चीज़ें डलती हैं। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन और साथ ही साथ टेम्पलेट भी हम इस वीडियो में अटैच करेंगे आप सभी के लिए, एक्सपेंस शीट्स कैसे बननी है। सिर्फ यही नहीं, और भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंटेशन जो आपको चाहिए होगी वीडियो के लिए, इसमें कवर की जाएगी। तो आपने हमारी visa फाइलिंग वाली वीडियो पहले ही देख ली होगी कि आप visa फॉर्म कैसे फिलअप करते हैं। अगर आपने नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, please check out that video. और ये वीडियो हो रही है डॉक्यूमेंटेशन के लिए। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो डालेंगे कि आप visa अपॉइंटमेंट कैसे बुक करते हैं। तो ये एक पूरी एक श्रृंखला है, आप पहले ही जानते हैं, आपने visa, अ, फॉर्म वाली वीडियो पहले ही देख ली है। अब चलते हैं इस वीडियो के साथ।
तो सबसे पहला डॉक्यूमेंट जो दोस्तों आप लोगों को चाहिए वो है आपका visa application फॉर्म। अगर आपने नहीं देखा है हमारी वीडियो में तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अटैच है, वो आप देखिए स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन डालिएगा और वो visa फॉर्म आप डाउनलोड करके अपने पास प्रिंट कर लीजिएगा। दूसरे नंबर पे आता है आपका visa appointment letter. Upcoming video वही वीडियो रहेगी, आप थोड़ा बने रहिए हमारे साथ चैनल पे, तो हम उसको भी कवर करेंगे आगे देखने में। और तीसरा डॉक्यूमेंट आया दोस्तों आपका EEF अटेस्टेशन, ये आपका कैंपस France की साइट से आपको डाउनलोड करना है। तो आप वहां पर जाइए फाइनल डॉक्यूमेंट्स में और आप वहां पे जाके उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके बाद आता है दोस्तों आपकी कैंपस France की रिसिट, जो आपने पेमेंट करा था वो आप पेमेंट की रिसिट आप अपना प्रिंट आउट कर लीजिएगा और उसको आप VFS में देना है आपको। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं हम कैंपस France NOC की। जो भी आपका NOC आई थी ईमेल में, वो आपको ईमेल से आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है और आपको उसको प्रिंट कर लेना है। इससे अगला देखते हैं दोस्तों आपकी पासपोर्ट की फोटोकॉपी। याद रखिएगा दोस्तों कलर्ड होनी चाहिए और आपका फेस बिल्कुल अच्छे से विजिबल होना चाहिए, बिल्कुल क्लियर प्रिंट आउट होना चाहिए फर्स्ट पेज का और आपके लास्ट पेज का, जिसमें आपकी पर्सनल इंफॉर्मेशन रहती है और लास्ट पेज में आपकी सारी एड्रेस की इंफॉर्मेशन रहती है, वो ले जाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों उससे अगला आता है आपका यूनिवर्सिटी का ऑफर लेटर। जिस प्रोग्राम में भी आप जा रहे हैं उसका ऑफर लेटर होगा आपके पास, जिस भी यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं वो आपको जेरोक्स कॉपी लगानी है उसकी। उससे अगला आता है आपको दोस्तों जो आपने उसकी पेमेंट रिसीट करी होगी अपने प्रोग्राम के लिए यूनिवर्सिटी में जाने के लिए, उसकी जेरोक्स कॉपी लगानी है। इससे अगला आता है दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट, जिस भी यूनिवर्सिटी में आप जा रहे हैं उसकी जेरोक्स लगेगी। इससे अगला देखते हैं दोस्तों आपका एयर टिकट।
जब भी आप यूजुअली सबके कोर्स सितंबर में स्टार्ट होते हैं तो आपको अपना एडवांस एक यूनिवर्सिटी से ले लेना है कि भाई आपकी कब यूनिवर्सिटी में कोर्स शुरुआत हो रहा है, तो आप उसके हिसाब से अपना प्लान करके एक एयर टिकट कर लीजिएगा और उसकी फ़ोटोकॉपी लगेगी वीएफएस में। इसके बाद आता है दोस्तों आपका ट्रैवल इंश्योरेंस, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। हम आपको सजेस्ट करते हैं कि एक साल का कराएं क्योंकि वो बेस्ट रहता है, और अच्छी कंपनी का कराएं वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो अब इसके बाद दोस्तों आगे चलते हैं हम।
तो दोस्तों अब बात करते हैं SOP के बारे में। अब मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि आप SOP आखिर लिख क्यों रहे हैं। तो क्योंकि आपको पता होगा FRANCE के केस में आपका इंटरव्यू तो खैर होता नहीं है, तो आप कैसे ना कैसे कम्युनिकेट करना चाहेंगे एम्बेसी के साथ, आपको अपना केस रखना है उनके सामने। तो SOP और कवर लेटर ही एक इकलौता ऐसा माध्यम है जहाँ पे आप अपने सारी इन्फॉर्मेशन, अपने भाव, अपने जो भी आपकी सारी डिटेल्स हैं प्रोग्राम के बारे में, आप इसके थ्रू बोल सकते हैं। वही सारी आपने इसमें इंक्लूड करनी है। याद रखिएगा अपना एकेडमिक SOP मत रिपीट करें, ये एक फुल फ्लेज्ड इन्फॉर्मेशन होने वाली है, एक किस्म से आपकी जन्म पत्री आप पूरी की पूरी लिखेंगे इसमें। तो दोस्तों इस लेटर के थ्रू आपका पैशन झलकना चाहिए आपके कोर्स के लिए कि आप कितना पैशनेट हैं वो कोर्स करने के लिए। और याद रखिएगा कि अच्छी वोकेबलरी और ग्रामर का इस्तेमाल करें। फॉर्मल लेटर होने वाला ये कम्प्लीटली, इसमें इनफॉर्मल लैंग्वेज का इस्तेमाल ना करें। शुरुआत करते हैं टेम्पलेट के साथ। तो आप अपनी स्क्रीन पे इस टाइम देख रहे होंगे कि एक टेम्पलेट आपके सामने डिस्प्ले हो रहा होगा। तो कुछ नहीं करना आपको, बस यूजुअली ये इन्फॉर्मेशन इस किस्म से फॉलो करनी है। अपना नाम, एड्रेस, ईमेल आईडी डालें। रेसिपिएंट यही रहेगा to the embassy of France, उसका एड्रेस वगैरह आप एक बार चेक कर लें। सब्जेक्ट में आप डाल देंगे letter of application for long stay study visa. आप ये पहला पैराग्राफ देख रहे होंगे, आप बस इसमें अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाल दें, जैसे कि ABC के बजाय अपना नाम और अपना पासपोर्ट नंबर डाल दें। अपनी कोर्स की फ़ी यूरो और INR में यहाँ पे डाल दें। और चलते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट की ओर, जो है इंट्रोडक्शन। तो दोस्तों इंट्रोडक्शन एक ऐसा पार्ट है SOP का जो कि ड्राइव करता है रीडर को आपका पूरा लेटर पढ़ने में। तो हम सजेस्ट करेंगे कि आप अपने SOP के जो इंट्रोडक्शन है उसको स्टार्ट करें एक स्टोरी के साथ। जिस इंस्टेंस पे आपको ये लगा कि आपने इस फील्ड में काम करना है, जो भी आपकी फील्ड हो, या आपने किस कोर्स को परस्यू करना है, जिस दिन आपको वो पता लगा तो थोड़ी सी उस स्टोरी को मेंशन करें। ये जेनेरिक इन्फॉर्मेशन ना हो इसमें, अगर आप डिटेल में जा सकते हैं तो वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए। और इस पैराग्राफ में आप बात कर सकते हैं अपने रीसेंट प्रोजेक्ट के बारे में भी, जो कि आपने चाहे हो सकता है किसी रिसर्च में किया हो या किसी वर्क एक्सपीरियंस आपका कुछ रहा हो, उसके बारे में आप यहाँ पे डालें। नेक्स्ट चलते हैं एकेडमिक बैकग्राउंड की ओर। तो जो भी आपकी डिग्रीज रही हैं, कॉलेज, स्कूल, लोकेशन, उसके बारे में आप थोड़ा बहुत डालते हैं। कब आपका प्रोग्राम ख़त्म हुआ, किस फील्ड में था, क्या क्या आपने पढ़ा, आप आपके सारे सब्जेक्ट्स, आपने जो इंटर्नशिप्स करी इस दौरान अपने एकेडमिक बैकग्राउंड के दौरान, वो सारी इन्फॉर्मेशन इसमें डालें। अगला पैराग्राफ आता है प्रोफेशनल एक्सपीरियंस, अगर आपके पास है।
तो जो भी आपका लास्ट एक्सपीरियंस रहा है अपनी डेजिग्नेशन के बारे में डालें और आपका क्या क्या रोल था वो डालने की कोशिश करें। अगर आप एक लिंक बना सकते हैं अपनी पुरानी पोजीशन और जो नई डिग्री आप करने जा रहे हैं, तो अगर वो लिंक आप बना सकते हैं वो लिंक ज़रूर बनाएं। मेजर प्रोजेक्ट अगर आपने कोई भी किया हो तो वो भी इस पैराग्राफ में आप ज़रूर डालें। अगला पैराग्राफ आ जाता है दोस्तों reason for pursuing masters now. तो आप अगर काम कर रहे थे या अगर आप पहले कोई डिग्री भी कर रहे थे तो आपको ऐसा क्यों लगा कि अब आपको higher studies के लिए जाना चाहिए, वो भी अब्रॉड जाना चाहिए, तो इस पैराग्राफ में आप वो इन्फॉर्मेशन डालेंगे। जो स्किल्स आप एनहेंस करना चाहेंगे अपने इस कोर्स में वो सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे मेंशन करेंगे। आप अपने गोल्स कैसे अचीव करेंगे इस कोर्स के ज़रिए वो भी आप इस पैराग्राफ में मेंशन करें। और ये राइट टाइम क्यों है ये भी आपको इसमें मेंशन करना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए आप किसी कंपनी में काम कर रहे थे तो आपको लगा कि आपको अपनी मैनेजमेंट स्किल्स बढ़ानी है या आपको किसी फील्ड में स्पेसिफिक आगे जाना है, तो वो चीज़ आप इस पैराग्राफ में मेंशन कर सकते हैं। तो हमने एक एग्जांपल के तौर पे दे रखा है कि having familiarised myself with the field of, जो भी आपकी फील्ड है, through academic research and industry knowledge and experiences, I now intend to pursue my masters in the field since, क्योंकि ये मेरा कारण है, वो भी आप सारा इसमें डाल सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों कि यही प्रोग्राम क्यों और इस यही पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी क्यों। तो इसके लिए वही आपको नॉर्मल प्रोसेस करनी है। आप यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएं, आप कनेक्ट करें उन स्टूडेंट से जो उस यूनिवर्सिटी में पढ़ रहे हैं। बहुत अलग अलग माध्यम है उसके लिए। यूनिबडी ऐप रहती है काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ में, आप उनको लिंक्डइन में कनेक्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम, जो भी आपके पास माध्यम हो आप वहाँ पे कनेक्ट करें और मेंशन करें यूनिवर्सिटी के बारे में लैब्स, क्लब्स या उनके जो कोर्स करिकुलम है जो भी आपको पसंद आया है उसके बारे में थोड़ा सा विवरण इस पैराग्राफ में आप डाल सकते हैं। अगला पैराग्राफ रहेगा दोस्तों करियर गोल्स के बारे में। आपको अपने करियर गोल्स डिफाइन करने पड़ेंगे बेसिकली दो पैराग्राफ में। ये एक शॉर्ट टर्म गोल्स होता है, आप जो आप आज से पाँच साल तक देखते हैं, मतलब जब आपका कोर्स ख़त्म होता है आप कहाँ देखते हैं अपने आप को, किस पोजीशन में काम करना चाहते हैं, तो थोड़ा उसके बारे में रिसर्च करें, कौन कौन सी कंपनी ऑफर कर रही है उन रोल्स को जो आप प्रेफर करते हैं, वो ये चीज़ आप अपने शॉर्ट टर्म गोल्स में डाल सकते हैं। अगली चीज़ आ जाती है लॉन्ग टर्म गोल्स। ये जनरली 10 से 15 साल के बीच में होता है, तो आप अपने शॉर्ट टर्म्स को लिंक करेंगे अपने लॉन्ग टर्म गोल्स के साथ कि कैसे जो आज आप जो चीज़ कर रहे हैं ये आगे आपको काम आने वाली है, और कोर्स भी आप साथ में लगाएं। तो दोस्तों अब बात करते हैं इंग्लिश प्रोफिशिएंसी के बारे में। अगर आपने आइल्स, टोएफल या टोइक आपने एग्ज़ाम अगर दे रखा है तो आप उसके स्कोर्स इसमें मेंशन कर सकते हैं जो भी आपने एग्ज़ाम दे रखा है। और अगर आपके पास वो नहीं है तो आप मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन का विवरण कर सकते हैं कि आपकी लास्ट डिग्री में आपकी सारी एजुकेशन इंग्लिश में कैरी आउट हुई थी, तो आप फुली प्रोफिशिएंट हैं इंग्लिश में कोर्स को समझने के लिए। इसके बाद दोस्तों आपको अपनी फंडिंग के बारे में भी पूरी डिटेल इन्फॉर्मेशन देनी होगी कि कौन आपका स्पॉन्सर है, या आपकी पर्सनल सेविंग्स है, या आपने कोई लोन लिया है, उसका सैंक्शन लेटर की डिटेल्स जो भी रहती हैं आप वो उसमें डालेंगे, और कितना अमाउंट आपको मिला है वो पूरी स्पेसिफिक डिटेल्स आप इसमें डालें, यूरो में भी और आईएनआर में भी इन चीज़ों को मेंशन करें। इसके बाद दोस्तों आप चल पड़ेंगे कंक्लूजन की ओर। अगर आपने ये इतनी ये सारी चीज़ें इंक्लूड कर दी हैं तो इस पूरे लेटर को चैनलाइज करना ज़रूरी है एक कंक्लूजन के साथ। इसको क्रिस्प रखें और इसमें डालें कि ये सारी चीज़ें, आपके सारा एक्सपीरियंस, आपका सारा नेचर या जो भी आपके सारे वर्क एक्सपीरियंसेस हैं, ये कैसे आपको हेल्प करेंगे इस पर्टिकुलर डिग्री को अचीव करने में और कैसे आपकी डिग्री आपको हेल्प करेगी आगे आपके गोल्स को अचीव करने के लिए। साथ ही साथ दोस्तों आपको मेंशन करनी पड़ेगी इंपॉर्टेंट जस्टिफिकेशंस। हो सकता है आपका वीज़ा पहले रिफ्यूज़ हो गया हो कभी, हो सकता है आपकी profile में गैप हो, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन इस पैराग्राफ में आएगी। आप अपना आर्ग्यूमेंट क्लियरली स्टेट करें, उसमें एक जस्टिफिकेशन भी डालें कि इस रीज़न की वजह से मेरा ये गैप था या मेरा रिफ्यूज़ल पहले आ चुका है, अब मैं ये दोबारा डाल रहा हूँ। ये सारी चीज़ें आपको इसमें मेंशन करनी पड़ेगी। साथ में हमने एक एग्जाम्पल आपको यहाँ पे लगा रखा है कि I have already booked an accommodation. आपको अपने अकोमोडेशन की डिटेल्स भी इसमें मेंशन करनी होंगी कि जिस सिटी में आप रह रहे हैं और आपका रेंट कितना है, कितना आप पहले ही पे कर चुके हैं लैंड ओनर को, और कोर्स आपका कब कमेंस कर रहा है, ये चीज़ आपको साथ में मेंशन करनी पड़ेगी। जैसा कि अभिषेक ने अभी पीछे कहा कि आप वीज़ा के लिए आप अपनी ट्रैवल टिकट्स भी अटैच करते हैं साथ में, तो आप यहाँ पे अपना टिकट पीएनआर नंबर डालें। साथ ही साथ आपका हेल्थ इंश्योरेंस नंबर इसमें मेंशन करेंगे, कब से चालू हुआ, कब तक वो वैलिड रहेगा, ये सारी डिटेल्स आपकी इस पैराग्राफ में जाएगी। अंत में आप इस तरफ आ जाएंगे, आप कहेंगे कि मैं कंफर्म करता हूँ ये सारी डिटेल्स सही हैं जितनी मेरी नॉलेज के मुताबिक, मेरे कोई फैमिली मेम्बर नहीं है यूरोप में, ये सारी नॉर्मल डिटेल्स आपको डालनी पड़ती हैं। और मैं इस कंट्री को छोड़ दूंगा अपना वीज़ा एक्सपायर होने से पहले, ये सारी चीज़ें आप इसमें डाल सकते हैं, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आप साथ में ये भी मेंशन करेंगे कि जो जो डॉक्यूमेंट्स आपने अटैच कर रखे हैं अपने SOP के साथ, जैसे कि passport copy, affidavit from sponsor और और भी बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स जो हम इस वीडियो में बताने वाले हैं आपको, वो सारे डॉक्यूमेंट्स आप इसमें मेंशन कर दें, मेन मेन डॉक्यूमेंट्स, और thank you लिख के आप साइन कर दें इस डॉक्यूमेंट को। इस तरह आपका पूरा SOP cover हो जाने वाला है। याद रखिएगा दोस्तों, ये जो आपका SOP है ये लगभग दो से तीन पेज का बनता है। अगर आप अपनी इसमें सारी इन्फॉर्मेशन अच्छे तरीके से डाल रहे हैं, अपने सारे वर्क एक्सपीरियंसेस, इंटर्नशिप्स, अपनी पूरी profile इसमें मेंशन कर रहे हैं, आप कम्युनिकेट कर रहे हैं, तो ये लगभग दो से तीन पेज का होने वाला है। तो इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों अगले पार्ट पे जाने से पहले आप देख ही रहे होंगे अंधेरा हो गया, तो लाइट ऑन कर लेते हैं आप सभी के लिए ताकि आप ढंग से देखें। लाइट ऑन कर दियो।
ठीक है रहा दोस्तों।
अब बात करते हैं दोस्तों कवर लेटर के बारे में, क्योंकि मैंने आपको पूरा डिटेल में बता ही दिया है कि SOP आप कैसे लिखने वाले हैं।
तो उसी का एक संक्षिप्त वर्जन, एक स्मॉल ब्रीफ वर्जन होने वाला है कवर लेटर। ये आप एड्रेस करते सेम अथॉरिटी को जैसे आपने SOP में किया था। छोटा रहेगा, कंसाइज रहेगा और इसमें मेन चीज़ याद रखिएगा कि आप अपने एक्सपेंसेस, अपना ट्रैवल इंश्योरेंस और अपनी स्पॉन्सर की डिटेल्स वगैरह डाल दें। तो एक ये सारी चीज़ें आप इसमें डाल दें, कंक्लूड कर दें कि मैं ये कोर्स लेना चाहता हूँ, बस ये उसी किस्म का होगा, एक, एक छोटा सा वर्जन स्टेटमेंट ऑफ पर्पज़ का। अगला डॉक्यूमेंट है दोस्तों सीवी, अपना फ्रेश न्यूली अपडेटेड सीवी बना के जाएँ, वो भी साथ में अटैच करेंगे। तो दोस्तों अब बात करते हैं फोटोग्राफ के बारे में। आपको दो फोटोग्राफ ले जानी होगी 35 बाय 45 mm के साइज़ की। और आपकी नॉलेज के लिए बता दें, ये यूजुअल साइज़ नहीं है पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो का, जैसे आप हम यूजुअली प्रिंट करवाते हैं। ये 35 बाय 45 mm रहता है, थोड़ा सा साइज़ बड़ा रहता है। और आपका फेस को कवर करना चाहिए फ़ोटो का 70 टू 80 परसेंट हिस्सा, तो मतलब पूरी फ़ोटो में 70 से 80 परसेंट आपकी शक्ल ही शक्ल दिखनी चाहिए। इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखिएगा। मैंने प्रिंट करवाई थी, मैं घर से ले गया था, लेकिन वहाँ पे उन्होंने मेरे को फिर कहा कि आपकी फ़ोटो का साइज़ ठीक नहीं है, आपको आप इसको रीप्रिंट करवा लें वहाँ पे। वो यूजुअली बहुत कॉस्टली रहता है नॉर्मल प्रिंट से, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगला डॉक्यूमेंट्स है आपके टेंथ क्लास के, आपकी ट्वेल्थ क्लास की जो भी आपकी मार्कशीट्स है उसको भी साथ में आप अटैच करेंगे। आपकी अंडरग्रैड, आपकी जो ग्रेजुएशन जो भी थी उसके आप डीएमसी या ट्रांसक्रिप्ट, अगर आपने कोई मास्टर्स कोर्स कर रखा है या आपने कोई डिप्लोमा कर रखा है तो उसकी भी आप डीएमसी साथ में लगा दें। अगली बात करते हैं दोस्तों इंग्लिश प्रोफिशिएंसी की। तो अगर आपने आइल्स दे रखा है या कोई भी इंग्लिश प्रूविंग सर्टिफिकेट दे रखा है जो France एक्सेप्ट करता है, आप उसको अटैच कर दें। अगर वो आपके पास नहीं है तो आप मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन भी लगा सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों वर्क एक्सपीरियंस के बारे में। आपका जो भी वर्क एक्सपीरियंस पहले रहा होगा वो प्रूव करने के लिए आपके पास सर्टिफिकेट होगा, वो आप लगाएं साथ में। अगर आपने इंटर्नशिप कर रखी है तो आप अपने इंटर्नशिप सर्टिफिकेट साथ में लगा सकते हैं। अब चलते हैं दोस्तों बाकी डॉक्यूमेंट्स देखने के लिए।
तो दोस्तों अब हम बात करते हैं फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स के बारे में, जो कि आपकी visa application के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। इसको आप थोड़ा ध्यान से भरिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं एक्सपेंस शीट के बारे में। अगर आपके पास टेम्पलेट नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब चलते हैं एक्सपेंस शीट पे, आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। आपकी आसानी के लिए हमने एक फिक्टिशियस इंफॉर्मेशन डाली है इसमें सारी। तो आप सबसे पहले देखिएगा इसमें कि आपकी सारी पर्सनल इंफॉर्मेशन, आपका नेम, सरनेम, आपकी एज, आपका मैरिटल स्टेटस। उसके बाद आता है आपका शॉर्ट स्टे स्टडी visa या फिर लॉन्ग स्टे स्टडी visa. इसमें आपको चूज करना है लॉन्ग स्टे स्टडी visa, क्योंकि आप डिग्री के लिए जाने वाले हैं प्रोग्राम में, तो आप लॉन्ग स्टे स्टडी visa करिए। उसके बाद आपका रहेगा स्टडीज़। इसमें आपका आ जाता है ड्यूरेशन आपकी कब से कब तक रहेगी, वो आप थोड़ा ध्यान कर लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिएगा अपने कोर्स ड्यूरेशन को। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई वो आपकी रिक्वायर फंड्स। सबसे पहले आ गया इसमें आपका ट्यूशन फीस। इसमें हमने ट्यूशन फीस जितनी है आपकी यूरो में वो डाल दी, इंडियन रुपीज़ में वो सबमिट कर दी है। फिर उसके बाद आपने जितनी फीस पे कर दी है वो आप लिख देंगे, यूरो में कन्वर्ट करके अलग लिख देंगे। फिर उसके बाद अगर आपकी कोई स्कॉलरशिप लगी है तो आप दिखा सकते हैं इसमें, अगर नहीं लगी है तो मत दिखाइएगा।
तो इसके बाद आपका पूरा कैलकुलेट करके आपका एक्स अमाउंट इतना बना। इसके बाद आपके लिविंग एक्सपेंसेस, लिविंग एक्सपेंसेस में आप याद रखिए दोस्तों 615 यूरोस पर मंथ आपको दिखाना है एक साल के लिए, 12 मंथ्स के लिए। तो आप वो मल्टीप्लाई कर लीजिए, लिख लीजिएगा इसको यहाँ पर यूरो में अलग कन्वर्ट करके लिखना है। फिर आपने अगर एडवांस में अपना कुछ सिक्योरिटी में दिया है तो आप वो उसको यहाँ पे डिडक्ट कर दीजिएगा दिखा के, लिख के। इसके नीचे आ जाएंगे आप, टोटल कॉस्ट आपकी कितनी है, तो आपका ट्यूशन फीस प्लस आपका वन ईयर का एक्सपेंस, वो आपको दोनों को प्लस करके इसमें दिखा देना, इंडियन रुपीस में भी और यूरो में भी। तो अब इसके नीचे चलते हैं दोस्तों कि आपके पास फंड्स कितने अवेलेबल हैं। तो फंड्स में जो भी आपको स्पॉन्सर कर रहा है, अगर आप, वो आपके माता पिता हैं, आपके बैंक लोन है, तो वो आपको दिखाना पड़ेगा। अगर आप कोई थर्ड पर्सन के थ्रू स्पॉन्सर किए जा रहे हो तो आपको उसकी डिटेल दिखानी पड़ेगी कि कितना अमाउंट वो आपको दिखा रहे हैं कागजों पर। अब इसमें आ गया आपका स्पॉन्सर वन, कितने पैसे दिखा रहे हैं आप वो दिखा दीजिए यूरो में के साथ। अब उसके बाद आपको वो पूरा, अगर आपका कोई बैंक लोन है तो आप बैंक लोन से जितना आपका अमाउंट है वो दिखा दीजिएगा और यूरो में करके वो सारा आप एडिशन कर दीजिएगा। इसके बाद आपका ए माइनस जेड, जो भी आपके ट्यूशन फीस वगैरह एक्सपेंसेस वगैरह जितने भी हैं और आपके पास जितना फंड है उसको सब्ट्रैक्ट करके जो भी बैलेंस निकले वो आप यहाँ पे यूरो में लिख दीजिएगा। और एक चीज़ का थोड़ा दोस्तों ध्यान रखिएगा कि आपका जो यूरो का रेट है वो आप मेंशन करेंगे अपने एफिडेविट ऑफ सपोर्ट में, तो उसी के हिसाब से आप कैलकुलेट कीजिएगा। तो अब देखते हैं दोस्तों एफिडेविट ऑफ सपोर्ट। सबसे पहले दोस्तों आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे कि एफिडेविट ऑफ सपोर्ट में इसको हमने रेफर किया है कॉन्सुलेट जनरल दे FRANCE. जो भी आपका एड्रेस रहेगा एम्बेसी का, अगर आप दिल्ली में जा रहे हैं तो आप वो एड्रेस लिख दीजिएगा। इसके नीचे आपका एफिडेविट ऑफ सपोर्ट की स्टार्टिंग हो जाएगी। ये आपका सौ रुपये के स्टाम्प पेपर पे आपको प्रिंट आउट कराना है, एफिडेविट को नोटरी कराना है और अटेस्ट कराना है। ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखिएगा आप। और ये इसमें फर्स्ट पार्टी में जो एफिडेविट खरीदा जाएगा आपका ई स्टाम्प, वो सौ रुपये का जो आप खरीदोगे उसमें आप स्पॉन्सर्स के नाम लिखवाएंगे। जैसे आपके मदर और फादर आपको स्पॉन्सर कर रहे हैं तो दोनों के नाम लिखे जाएंगे। अगर खाली फादर स्पॉन्सर कर रहे हैं तो फादर का नाम लिखा जाएगा। तो इस चीज़ में आप फर्स्ट पार्टी में थोड़ा ध्यान रखिएगा। और सेकंड पार्टी में आपको कॉन्सुलेट जनरल de France और उनका एड्रेस डलेगा। तो ये चीज़ आप स्टाम्प पेपर के लिए थोड़ा ध्यान रखिएगा खरीदते वक्त। अब इसमें चलते हैं हम एफिडेविट ऑफ सपोर्ट के अंदर। ये आपका एक बेसिकली टेम्पलेट है, आप इसको फॉलो करिए, अपनी इंफॉर्मेशन डालिएगा। इसके बाद आता है आपका सेकंड पैराग्राफ जिसमें कि आपकी अपनी इंफॉर्मेशन डलेगी, कैंडिडेट नेम, आपका जो भी ट्वेल्व मंथ्स का एक्सपेंसेस है six fifty euros per month plus आपकी कोर्स की एंटायर फीस वो आपको यहाँ पे मेंशन कर देनी है। इसके नीचे आते हैं दोस्तों वही सब जो हमने पीछे एक्सपेंस स्टेटमेंट में भरा था, आपके जितनी भी फीस है वो डाल दीजिएगा, स्कॉलरशिप डाल दीजिएगा, आपकी पेंडिंग ट्यूशन फीस वो माइनस करके इसमें दिखा सकते हैं आप। और इसमें आपको लिविंग एक्सपेंसेस दिखाना है, आपका वन वे टिकट, और उसके साथ साथ आपको अपना पीएनआर नंबर दिखाना है अपनी एयर टिकट का, ये जरूर ध्यान रखिएगा। इसके बाद आपके टोटल फंड अवेलेबल सब्ट्रैक्ट करके जो वो हमने एक्सपेंस शीट में दिखाया था वो आप यहाँ पे डालेगा। अब इसमें आता है आपका वन यूरो is equals to इतने इंडियन रुपीस, तो वो आप डेट के हिसाब से डाल दीजिएगा जिससे आपने कैलकुलेट किया, उनको एक कैलकुलेशन के लिए आसानी रहेगी। उसके बाद हम नीचे देखते हैं दोस्तों एक लाइन, टोटल अवेलेबल फंड्स, जितने भी आपके पास फंड्स अवेलेबल हैं वो आप इंडियन रुपीस में यहाँ लिख दीजिएगा। तो जैसे कि दोस्तों अब आप बॉक्स देख रहे होंगे नीचे की साइड, तो अब ये यहाँ पे सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट आपका शुरू हो गया फंड्स को डेमोन्स्ट्रेट करने का। तो सबसे पहला आ गया आपका एजुकेशन लोन, किस अकाउंट में वो पैसा है वो दिखाना है आपको, प्रिंसिपल अमाउंट कितना है उस अकाउंट में वो दिखाना है, और वो किस कैंडिडेट के नाम पर है उसका बैंक का नाम और उसकी ब्रांच, पूरा एड्रेस वो आपको दिखाना है। अब इसमें आप ध्यान रखिएगा, इसमें तो हम मेंशन कर देंगे सारी डिटेल सारे अकाउंट्स की, अब वो आपको दिखाना कैसे है, आपको बैंक के अंदर जाना है, मैनेजर से मिलना है आपने, और वहाँ से बैंक स्टेटमेंट लेनी है, अटेस्ट होनी चाहिए वो बैंक स्टेटमेंट और लेटेस्ट होनी चाहिए। तो उस चीज़ का आप ध्यान रखिए, जितनी भी आप इंफॉर्मेशन अपने फंड्स की यहाँ पर डालेंगे, फिक्स्ड डिपॉजिट की डालेंगे, वो एफडीज आपको वहाँ से प्रिंट आउट करा के उनको अटेस्ट करानी पड़ेगी बैंक से और लेटेस्ट स्टेटमेंट होगी। तो अब इसमें दूसरे नंबर पे देखते हैं आपके फिक्स्ड डिपॉजिट, आप इसमें अपना अकाउंट नंबर जो आपकी एफडी नंबर है वो होगा, प्रिंसिपल अमाउंट कितने नाम की है, स्पॉन्सर आपके फादर हैं, मदर हैं, थर्ड पर्सन है उनके नाम का, और वो बैंक की डिटेल जिनकी भी आपकी फिक्स्ड डिपॉजिट्स हैं। इसके बाद आपका सेकंड स्पॉन्सर है, तो हमने इसमें मदर नेम दिखा दिया है, कोई भी सेकंड स्पॉन्सर हो आप उनका नाम डाल दीजिएगा, बैंक डिटेल और एफडी नंबर वगैरह डाल दीजिएगा। अब दोस्तों अब हम इसमें नीचे आ जाते हैं, वेरीफाइड एंड साइन दिख रहा होगा आपको लिखा हुआ। अब इसमें आपके जो भी स्पॉन्सर्स होंगे, जो भी आपका उनके साथ रिलेशन है वो मेंशन कर दीजिएगा, नाम वगैरह उनका। और इसमें लास्ट पैराग्राफ में आप देख सकते हैं कि डेट, डे और मंथ ये आपको प्रिंट आउट करने के बाद वहां पर अपने पेन से भर लेना है और इसको एफिडेविट को आप अटेस्ट करा लें और नोटरी करा लें। तो अब आगे चलते हैं दोस्तों। तो अब आता है हमारा प्रूफ ऑफ फंड्स। जो भी अभी हमने एफिडेविट ऑफ सपोर्ट्स पे फंड्स डेमोन्स्ट्रेट करें हैं दोस्तों, वही हमें उनकी फोटोकॉपी लगानी है फिक्स्ड डिपॉजिट की। अगर आपने कोई बैंक लोन लिया है तो आपका सेंक्शन लेटर लगेगा और जिस अकाउंट में वो पैसा आया है उसकी लेटेस्ट स्टेटमेंट लगेगी और वो अटेस्टेड होनी चाहिए आपकी बैंक मैनेजर से, तो आप उसको थोड़ा ध्यान रखिएगा कि स्टैंप लगवा लें आप उस पर। अब अगले उस पर चलते हैं, जो भी आपके स्पॉन्सर्स रहे होंगे आपके एफिडेविट ऑफ सपोर्ट में, आपको उनकी आईडी लगानी है, उनकी बेसिकली केवाईसी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, उनका आधार कार्ड और पैन कार्ड, उन पे उनके साइन होने चाहिए, तो आप इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा। उसके बाद आता है दोस्तों, जो भी आपके स्पॉन्सर हैं उनके पिछले तीन साल की आईटीआर उसके बाद आता है दोस्तों आपका नेम चेंज एफिडेविट। बहुत से लोगों के केसेस में ऐसा रहता है कि उनके मदर फादर के बहुत से डॉक्यूमेंट्स पे स्पेलिंग गलत रहती है, तो उसमें आपको एक नेम चेंज एफिडेविट बनवाना पड़ता है। ये आपका पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पे बनेगा, पचास रुपये का स्टाम्प पेपर आप ले लीजिएगा। फर्स्ट नेम जिनका भी नाम, जैसे फादर का नाम है तो उनके ओरिजिनल नाम से आप खरीद लीजिएगा जो करेक्ट स्पेलिंग है। तो जैसे कि अभी आप स्क्रीन पर एफिडेविट देख सकते होंगे, तो यहाँ पर ओरिजिनल नेम डाल दीजिए और उनके फादर का नाम जो भी रहेगा वो डाल दीजिए, और ये कैंडिडेट का नेम रहेगा क्योंकि वो आपको डिनोट कर रहे हैं बेसिकली, एम्बेसी में आपकी फाइल जा रही है। तो इसके बाद आपका एड्रेस आ जाएगा और ये आपका पूरा टेम्पलेट में वैसे ही कर दीजिएगा और इसमें मेंशन कर दीजिएगा कि इस इस डॉक्यूमेंट पे वही हमारे नाम गलत है और ये दोनों नाम सेम पर्सन को डिनोट करते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं आपके accommodation documents में। तो सबसे पहला आता है आपका इसमें रेंटल एग्रीमेंट। हम जो सजेस्ट करते हैं वो मिनिमम सिक्स मंथ्स का आपका रेंटल एग्रीमेंट होना चाहिए और उसमें सब कुछ खुला स्टेट होना चाहिए कि भाई ये आपका नेम है, ये आपका पासपोर्ट नंबर है और आप इस यूनिवर्सिटी में आ रहे हैं, तो आप उसमें डलवा सकते हैं। और उसमें आपका पीरियड ज़रूर स्पेसिफाई होना चाहिए, तो आप इस चीज़ को थोड़ा ध्यान रखिएगा। और उसमें आपको साथ में अटैच करनी होगी आपकी लीजर आईडी, आपका जो भी ओनर होगा, जैसे कंपनी है तो आप उसकी आईडी लीजिए, या तो उनकी आईडी में उनका पासपोर्ट हो सकता है या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, वो आपको ज़रूर लगाना है यहाँ पर। उसके बाद आता है दोस्तों आपका accommodation सर्टिफिकेट। अगर आपने स्टूडापार्ट से बुक किया है, आप स्क्रीन पर देख सकते होंगे आपको ऐसा मिला होगा, तो वो आपको लगा देना है साथ में डॉक्यूमेंट्स में। लास्ट में आता है आपका दोस्तों पेमेंट सर्टिफिकेट। जो भी आपने अपना अकोमोडेशन बुक किया है तो उसके लिए आपने जो पेमेंट किया होगा उसकी स्लिप लगाइएगा बैंक ट्रांसफ़र की। अगर आपने स्टूडापार्ट के थ्रू किया है तो वो आपको वहाँ पे एक पेमेंट सर्टिफिकेट मिला होगा, वो आपको अटैच कर देना। और इसी के साथ दोस्तों सारे डॉक्यूमेंट्स हमने पूरे डिटेल में कवर कर दिए हैं। जो भी हमने आपको टेम्पलेट दिखाए हैं स्क्रीन पर वो हमने डिस्क्रिप्शन में अटैच कर दिए हैं, आप वहाँ से जाके उनको डाउनलोड कर लीजिए। कोई भी क्वेरी है आपको, आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हमको मेल कर सकते हैं। अभी आपको स्क्रीन पर एक ईमेल आईडी दिख रही होगी, आप उस पर जाकर हमको ईमेल कर सकते हैं। और जल्द ही हम नई वीडियो के साथ आएंगे आपके वीएफएस अपॉइंटमेंट के साथ, तो आप हमारे साथ बने रहिए और कोई भी दिक्कत हो तो प्लीज़ हमको याद करना ना भूलिए और ऐसे ही प्यार दिखाते रहिए। इसी के साथ हम आपकी अलविदा लेते हैं। Bye bye, take care.